Hello friends, welcome to the channel. आप लोगों का बहुत बहुत welcome है। मैं आज आप लोगों के सामने थर्टी फर्स्ट जनवरी को जो CTET का एग्ज़ाम हुआ था उसके prt Paper 1 का आंसर आपके पास लेके आई हूँ। मेरे पास सेट के है, आप जो है अपने सेट के हिसाब से क्वेश्चंस को देख के यहाँ से अपने आंसर मैच कर सकते हैं। हम यहाँ पर अभी जो है सिर्फ और सिर्फ आंसर डिस्कस करेंगे, एक्सप्लेनेशन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करूँगी। तो चलिए देख लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। In order to address learner from diverse background a teacher should. Diverse background से आए हुए लर्नर्स के लिए टीचर को क्या करना चाहिए? तो देखिए option number 4 is the right option, draw examples from diverse setting. अलग अलग जगह से आए हुए स्टूडेंट्स के लिए अलग अलग जो सेटिंग से उनके पास एग्जाम्पल उन्हें प्रोवाइड करना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 हमारे पास है, problem abilities can be facilitated by. जो प्रॉब्लम सॉल्विंग जो एबिलिटीज़ है उसको हम uh, कैसे और फैसिलिटेट कर सकते हैं और उसको हम एनकरेज कर सकते हैं। तो देखिए option number 1 is the right option, encouraging use of analogies. जो हम स्टूडेंट को एनकरेज करेंगे कि वो एनालॉजीज का यूज़ करें प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In order to address the need of student who are facing learning difficulties, a teacher should not. जो स्टूडेंट को लर्निंग में डिफ़िकल्टीज फील हो रही हैं तो as a student, as a teacher आपको क्या करना चाहिए? तो आप देखेंगे जो इसका ऑप्शन नंबर 2 है राइट ऑप्शन है, सॉरी यहाँ पे आपको दे, दे रखा है क्या नहीं करना चाहिए। तो आप ऑप्शन नंबर 2 देखेंगे, practice rigid structure for pedagogy and assessment. हम जो है प्रैक्टिस नहीं देंगे, रिजिड रैपिड प्रैक्टिस नहीं देंगे। जब बच्चे को डिफ़िकल्टीज ही हो रही है तो हमको कितनी भी प्रैक्टिस प्रोवाइड करेंगे उसका कोई इफेक्ट नहीं होने वाला। तो ऑप्शन 2 जो है इसका राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number 4, dash is the primary identifying feature of creativity. इनमें से कौन सा क्रिएटिविटी का प्राइमरी आइडेंटिफिकेशन है? तो option number 4 is the right option. Divergent thinking जो होती है, एक टॉपिक पे अलग-अलग तरीके से सोचना डाइवर्जेंट थिंकिंग होता है। तो डाइवर्जेंट थिंकिंग ही जो है क्रिएटिविटी का सबसे बेस्ट फीचर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
Which of the following is most effective mode of teaching learning? इनमें से कौन सा जो है इफेक्टिव मोड है टीचिंग लर्निंग का? तो एक्सप्लोरेशन, बच्चों को जो है एक्सप्लोर करने देना चाहिए, उन्हें खुद से करने का मौका देना चाहिए ताकि वो कंसेप्ट के बीच में है रिलेशन स्टैब्लिश कर पाएँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। A teacher analyze the various error made by student on a given task. Teacher ने एनालाइज किया है बहुत तरीके के एरर्स जो एक बच्चा कर रहा है, जो बच्चे को कोई टास्क दिया गया है, तो क्यों हुआ ऐसा? तो एरर के लिए आप क्या कहेंगे? तो ऑप्शन नंबर फोर जो है राइट ऑप्शन है, जिसमें कह रहे हैं understanding of error are meaningful in teaching learning process. Teaching learning process में एरर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। क्यों? क्योंकि बच्चा कोशिश कर रहा है, तो कोशिश कर रहा है तो वो गलत भी होगा, वो सही भी होगा, तो एरर का इंपॉर्टेंस होता है लर्निंग में। Okay, next question, motivation to learn can be sustained. हम मोटिवेशन को कैसे बनाए रख सकते हैं? ठीक है, कैसे हम बच्चे को मोटिवेट कर सकते हैं? तो इसका जो ऑप्शन है question number four, focusing on master oriented goals. जब हम बच्चे को इस चीज़ के लिए मोटिवेट करेंगे कि आपको इस चीज़ मास्टरी करनी है तो वो अच्छे से मोटिवेट होगा, क्योंकि ये इंटरनल मोटिवेशन है, बच्चा अंदर से किसी चीज़ को करने के लिए रेडी होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। शेम, शेम डैश, शेम के, से क्या होता है? शेम के बारे में पूछा है आपसे, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट ऑप्शन है, can have negative impact on cognition. Shame, अगर बच्चे को शेम फील होगा तो बच्चा जो है आगे नहीं आएगा फिर सीखने के लिए, तो उसके जो कॉग्निशन पे जो है वो नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा। ठीक है, next question, question number nine, constructivist view of learning suggest that children dash construction of their own knowledge. तो कंस्ट्रक्टिविस्ट वो होते हैं जो बच्चों को खुद से किसी चीज़ को करने के लिए मोटिवेट करते हैं। तो कंस्ट्रक्टिविस्ट के व्यू में आ, वो क्या सजेस्ट करते हैं लर्निंग को लेके बच्चों के बारे में? तो ऑप्शन नंबर वन जो है राइट ऑप्शन है कि जो बच्चा है वो एक्टिव रहेगा, खुद से चीज़ों को करेगा, तभी वो अपनी नॉलेज को क्या कर पाएगा, कंस्ट्रक्ट कर पाएगा। ठीक है, next question, which of the following belief is good for learning. इनमें से कौन सा बिलीफ जो है वो लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से सही है?
तो आप देखेंगे option number three right option है कि जो एबिलिटी है वो इम्प्रूवेबल है, हम लर्निंग को बेहतर बना सकते हैं अगर हम चाहें तो। Next question, conceptual understanding among student is likely to improve in the setting which emphasize on. Conceptual जो अंडरस्टैंडिंग है वो बच्चों में कैसे इम्प्रूव हो सकती है? बाय इंक्वायरी एंड डायलॉग। बच्चे इंक्वायरी करेंगे, चीज़ों के बारे में पूछेंगे, डायलॉग्स करेंगे, डिस्कशन करेंगे, तो वो बेटर सीखेंगे। ठीक है, next question, question number twelve, it is difficult for children to learn when. बच्चों के लिए सीखना कब डिफिकल्ट हो जाता है? तो option number three is right option, information is presented in disconnected chunks. जब हम बच्चों को इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं और वो क्या है, डिसकनेक्टेड है, किसी कंसेप्ट का अदर कंसेप्ट के साथ रिलेशन स्टैब्लिश नहीं हो पा रहा है, तो बच्चों को सीखने में प्रॉब्लम क्रिएट होगी। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखेंगे, best state of learning is. Learning का सबसे बेस्ट स्टेट क्या होता है? सबसे बेस्ट स्टेट होता है जिसमें बच्चे को क्या हो, मॉडरेट अराउजल हो, यानी कि उसको अंदर से मोटिवेट हो कि उसे कुछ सीखना है और नो फियर, और कोई डर ना हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। Question number fourteen, individual difference in development of attributed. जो इंडिविजुअल डिफरेंस है बच्चों में उसे हम कैसे और ज़्यादा, मतलब किस चीज़ से हम उसको एट्रीब्यूट कर रहे हैं, वो किस चीज़ का क्या रीज़न है इंडिविजुअल डिफरेंस का? तो आप देखेंगे कि जो हेरिडिटी है और जो एनवायरनमेंट है, दोनों का आपस में जो इंटरप्ले है वही इम्पोर्टेंट होता है, वही मेन रीज़न होता है किसका, इंडिविजुअल डिफरेंस का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, during a task Saina is talking to herself. Saina जो है खुद से बात कर रही है about way she can processed on the task. उस अपने आप को मोटिवेट कर रही है उस काम को करने के लिए कि मुझे अब ये करना है, अब मुझे ये करना है। According to Lev Vygotsky idea on language and thought, this kind of private speech. Lev Vygotsky ने प्राइवेट स्पीच दिया था हमें, उनके अकॉर्डिंग ये प्राइवेट स्पीच क्या है? तो ये है आपका सेल्फ रेगुलेशन, खुद को किसी काम के लिए करने के लिए गाइडेंस देना, सेल्फ खुद को रेगुलेट कराना। Okay, question number sixteen, evaluation practices should aim at. जो इवैल्यूएशन रहता है उसका क्या एम है? Identify Students need and requirement. Okay, next question की तरफ चलते हैं। After observing that student are struggling to proceed further, उसको और आगे सीखने में जो मुश्किल हो रही है किसी एक्टिविटी में, a teacher decided to provide cue and cues and hints. तो टीचर ने डिसाइड किया उसे क्यू और हिंट्स प्रोवाइड करे। तो according to Lev Vygotsky of theory this this strategy of teaching will, तो जो वाइगोत्स्की हैं उन्होंने जो थ्योरी दी थी आपकी सोशल डेवलपमेंट कम्युनिटी डेवलपमेंट की, उसमें उन्होंने बताया था कि जो बच्चे को हम स्कैफोल्ड प्रोवाइड करेंगे, यानी कि जो सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, उससे बच्चा सीखता है। तो यहाँ जो टीचर हिंट दे रही है, क्यू दे रही है, यहाँ पे स्कैफोल्डिंग का काम कर रही है। तो वाइगोत्स्की की थ्योरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे स्कैफोल्डिंग का काम एक टीचर कर रही है। Next question, after getting hurt during a play activity, Rohan start crying. Seeing this, his father responded, don't behave like girl, boy don't cry. This statement by the father. एक बच्चा है, ठीक है, उस किसी प्ले में पार्टिसिपेट कर रहा है, उसका नाम रोहन है, तो उसने रोना स्टार्ट कर दिया। इसको देख के उसके फादर ने उसे कहा कि तुम रो क्यों रहे हो, लड़कियों की तरह, बच-, लड़के रोते नहीं हैं। तो ये किस स्टेटमेंट की तरफ आपको पॉइंट कर रहा है? तो ये रिफ्लेक्ट कर रहा है जेंडर स्टीरियोटाइप, लोगों की जो सोच है जेंडर को लेके कि लड़कियां रोती हैं लड़के नहीं, उस चीज़ को शो कर रहा है। इन ए प्रोग्रेसिव क्लासरूम, जो प्रोग्रेसिव क्लासरूम है उसमें क्या होता है, उसमें एम्पल अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं ताकि बच्चा अपने नॉलेज को खुद से कंस्ट्रक्ट कर पाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 20, according to Lawrence Kohlberg theory, जिन्होंने मॉरल डेवलपमेंट की थ्योरी दी थी, performance and act and doing something because other approves it, कुछ किसी काम को करना क्योंकि दूसरे लोग इसको अप्रूव करते हैं, तो ये कौन सी स्टेज को पॉइंट आउट कर रहा है? तो लॉरेंस कोलबर्ग की तीन स्टेजेस थी, pre conventional, conventional and post conventional. तो ये जो कंडीशन है ये आपका कन्वेंशनल स्टेज का स्टेटमेंट है, जहाँ जो बच्चा है वो लॉ फॉलो करता है जो सोसाइटी से रिलेट हो। Next question is, which of the following is correct in the context of socialization of children? Socialization के कंटेक्स्ट में आप बच्चों के बारे में क्या कहेंगे? तो school is a secondary socialization agent है और फैमिली जो है प्राइमरी सोशलाइजेशन एजेंट है। बच्चा सबसे पहले अपनी फैमिली से इंटरेक्ट करता है, बाद में वो स्कूल में जाके सोशलाइजेशन सीखता है। ठीक है, तो वो सेकेंडरी हो गया। Next question is theory of multiple intelligence. जो मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी है जिसको हावर्ड गार्डनर ने दिया था, वो किस चीज़ पे एम्फोसाइज करता है? वो एम्फोसाइज करता है there are several form of intelligence. ठीक है, next question, Pre operational stage in Jean Piaget's theory of cognitive development. Jean पियाजे ने कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी दी थी, तो उसके अकॉर्डिंग जो उसने फोर स्टेजेस दी थी, sensory motor stage, pre operational, concrete and last में फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। तो प्री ऑपरेशनल स्टेज में जीन पियाजे के अकॉर्डिंग बच्चे के अंदर क्या चीज़ें होती, क्या क्वालिटी होती है, तो सेंट्रेशन इन थॉट, वो सिर्फ एक ही चीज़ पे कॉन्सेंट्रेट करके रह जाता है, उसके अलावा दूसरी चीज़ों पे उसका ध्यान बहुत कम जाता है। तो कॉन्सेंट्रेशन होता है, सेंट्रेशन होता है, फोकस हो जाता है एक चीज़ पे। Which of the following statement is correct in context of development? Development के कंटेक्स्ट में इनमें से कौन सा जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है? तो development is multi dimensional. Development के अंदर फिजिकल, कॉग्निटिव, इमोशनल, सोशल सारे ही कंसेप्ट आते हैं, इसीलिए वो मल्टी डायमेंशनल है। Next question is Lev Vygotsky social culture practice of learning emphasises importance of. Vygotsky ने सोशल कल्चरल लर्निंग पर फोकस किया है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है जो लर्निंग है उसके लिए सबसे अच्छा टूल सोशल कल्चरल जो प्रोस्पेक्टिव्स है, जो सोशल कल्चरल जो रूल्स हैं वो क्या है, वो कल्चरल टूल्स हैं उनके लिए सीखने के लिए, ठीक है। Next question, in the theory of cognitive development Jean पियाजे explain cognitive structure in term of. Jean पियाजे ने जो स्ट्रक्चर्स होते हैं कॉग्निटिव बौद्धिक स्ट्रक्चर होते हैं किसी के माइंड में, उसको किस नाम से सजेस्ट किया है, तो उसको उन्होंने स्कीमाज के नाम से बताया है, ठीक है। Next question, in an active classroom emphasis should be on. Active classroom में आपका एम्फेसिस किस पे ज़्यादा होना चाहिए? इस बात पे होना चाहिए कि जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो ऐसी हो बच्चों, ताकि बच्चे अपनी मैक्सिमाइज कर सके अपने पोटेंशियल को, ज़्यादा से ज़्यादा अपने पोटेंशियल को वो यूटिलाइज कर पाएँ किसी टास्क को करने में, ठीक है। Next question is, according to the right of the person with disability act 2016, which of the following term is appropriate to use. आप जो हमें डिसेबिलिटी एक्ट 2016 दिया है उसके अकॉर्डिंग जो है इनमें से कौन सा टर्म आप यूज़ करोगे डिसेबिलिटीज़ के लिए? तो option number 1 is correct answer, student with physical disabilities, ठीक है। Next question, sequence of development among children from birth to adolescence. From birth to adolescence जो है क्या सीक्वेंस है बच्चे में डेवलपमेंट का? तो सबसे पहले उसके अंदर जो है सेंसरीज डेवलप होती है, फिर वो लॉजिकली सोचता है लेकिन कॉन्क्रीट चीज़ों को लेके, उसके बाद वो एब्स्ट्रैक्ट यानी कि बिना किसी चीज़ को सामने देखे भी उसके बारे में सोच सकता है।
Next question is individual difference in a progressive class should be treated as. जो इंडिविजुअल डिफरेंस है उसको हम कैसे ट्रीट करेंगे? तो उसे हम ट्रीट करेंगे as a importance for planning of teaching learning process, ठीक है, यानी उसको हम ध्यान में रखते हुए ही टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को क्या करेंगे, प्लान करेंगे, ठीक है। यहाँ आपका सीडीपी खत्म होता है, चलते हैं मैथमेटिक्स की तरफ, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। फर्स्ट क्वेश्चन जो है आपके सामने, which of the following is least likely to be impact teaching learning in mathematics. इनमें से कौन सा जो है वो कम इम्पॉर्टेंट है टीचिंग लर्निंग ऑफ मैथमेटिक्स में? तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जो यहाँ पे आपका दिया हुआ है ऑप्शन नंबर, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ऑप्शन नंबर टू है वो राइट ऑप्शन है। हम किसी, हम बच्चों को जो है सॉल्यूशन देंगे रॉन्ग आंसर से, तो इसका कोई इफेक्ट नहीं है, ठीक है, कोई इम्पैक्ट नहीं है। Next question is Rohit realise that square is both rhombus and rectangle. उसने रियलाइज़ किया रोहित ने कि जो रेक्टेंगल है वो रोम्बस भी, स्क्वायर जो है वो रोम्बस भी है और रेक्टेंगल भी है, दोनों चीज़ों में रिलेशन स्टैब्लिश किया। तो ये वेन हिले के कौन से स्टेज पे आता है? तो ये आता है आपके लेवल टू पे, जिसमें वो रिलेशन स्टैब्लिश करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। Next question is the sum of any two whole number is a whole number. किसी दो होल नंबर का सम भी होल नंबर होता है, ये कौन से प्रॉपर्टी को शो कर रहा है? तो ये शो कर रहा है क्लाउजर प्रॉपर्टी को। Next question is which of the following statement regarding mathematic teaching learning is incorrect. इसमें से कौन सा जो है इनकरेक्ट है मैथमेटिक टीचिंग के रिगार्ड में? तो ऑप्शन नंबर जो फोर है इसका राइट आंसर है। क्यों कि ये बोल रहा है आपको कि इसमें से कौन सा कम, तो यहाँ पे जो आपका है option number two is the right option कि जो आर्गुमेंटेशन है और नेगोशिएशन है वो इम्पोर्टेंट नहीं है, ये चीज़ गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following statement are true regarding understanding, regarding of the teaching numbers at primary level. Primary level पे नंबर को टीच करने का इसमें से कौन सा जो पर्पस है वो आपका जो है सही है? तो क्या होता है इसमें आप देखेंगे कि सबसे पहला है आपका कि इंट्यूटिव इसमें होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें जो है आपका ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट है, बी एंड सी। क्यों? Writing number should be taught in sequence, sequence में सिखाना चाहिए, और writing of number as number should preceded counting, और पहली संख्याओं को दूसरी संख्याओं के रूप में लिखना, ये प्राइमरी कंसर्न होता है प्राइमरी लेवल पे, ठीक है। Next question is which of the following is most important aspect of teaching of mathematics at primary level. Primary level पे, अ, मैथ्स को टीच करने का क्या सबसे मेन जो है एस्पेक्ट है, तो वो है कि making mathematic part of children's life experience, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है आपका, which of the following statement is not correct with regard to the nature of mathematics. Mathematics के नेचर के रिगार्ड में इसमें कौन सा जो है वो करेक्ट नहीं है। तो इसमें आप देखेंगे कि जो करेक्ट नहीं है वो ये है कि primary level mathematics is concrete and does not require abstraction. किसी भी एब्स्ट्रैक्शन की ज़रूरत ही नहीं है प्राइमरी लेवल पे, तो ये चीज़ जो है यहाँ पे आपका गलत है। तो this is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following activities is most likely to develop spatial reasoning among student? इनमें से कौन सा जो है बच्चों के बीच में जो है स्पेशियल यानी कि, अ, जो स्पेस है, जो शेप है, उससे उसके रिगार्डिंग जो है, अ, रीजनिंग कैपेसिटी को डेवलप करेगा। तो इसका जो आपका होगा कि बच्चों को जो हम आइडेंटिफाई करने को देंगे टीसेल्टिंग फिगर्स। क्या होता है, अलग अलग टाइप के फिगर्स होते हैं, उन फिगर्स को आइडेंटिफाई कर देख के बच्चा आइडेंटिफाई कर सकता है कि इसमें किस टाइप का कौन सा फिगर है, कैसा है, तो ये बेटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following is most suitable for teaching children the concept of fraction? तो फ्रैक्शन का कंसेप्ट बच्चों को सिखाने के लिए जो सही, अ, तरीका है वो है यहाँ पे आपका कि उसे रॉड्स आते हैं जिसको हम क्यूसेनरे, क्यूसेनरेज रोड कहते हैं, उस रॉड से हम उसको अच्छे से सिखा सकते हैं बच्चों को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। In which of the following statement number 3 is use in ordinal sense. Ordinal होता है जो पोजीशन बताता है, तो इसमें कौन से स्टेटमेंट में 3 का ऐसा यूज हुआ है? तो देखिए I live on the third floor, third floor पर रह रहा है, उसका पोजीशन बता रहा है, तो ये राइट ऑप्शन हो गया। Next question, identify the correct statement. इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है वह हमें बताना है। तो करेक्ट स्टेटमेंट में से आपका ये है, the shape of the figure determines the parameter, क्योंकि जित-, जितनी साइड्स होंगी वही उन्हीं का सम उसका पैरामीटर होगा। ठीक है, next question, identify the correct statement which with respect to the mathematics curriculum. Mathematics curriculum के रिस्पेक्ट में करेक्ट स्टेटमेंट बताइए। तो इसका जो राइट आंसर है कि जो कंसेप्ट है नेगेटिव नंबर का वो हमें इंट्रोड्यूस करना चाहिए प्राइमरी लेवल पर फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। ठीक है, तो ये आपका राइट ऑप्शन है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
43, identify the correct statement with, with regard to introducing the concept of triangle at primary level. ठीक है, तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपके हिसाब से क्या होगा? तो आप देखेंगे यहाँ पे इसका जो राइट ऑप्शन होगा कि ऑप्शन नंबर 2, चिल्ड्रन को जो है एक्सपोज करना चाहिए ट्रायंगल्स जितने भी टाइप्स के हैं और अदर फिगर्स के रिगार्डिंग भी। ठीक है, next question is in division sum the divisor is 5 time and the quotient and 5 time the quotient and the twice the remainder. तो if remainder is 5 what is the number? तो इसका आंसर 1 है। इसका एक्सप्लेनेशन आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। ठीक है, अभी आप आंसर मैच कर लीजिए अपने। The sum of the 5 consecutive number is twenty, 20 है 5 कंसेक्यूटिव नंबर का सम। तो बताइए sum of first 3 numbers consecutive numbers क्या होंगे? तो ऑप्शन नंबर 4 that is 9। Next question पे चलते हैं। अब wire is in the form of square, wire जो है स्क्वायर की फॉर्म में है। Enclose an area of 144 centimeter square. How much area is enclosed if the same wire is bent in the form of rectangle of length 16? अगर उसी उतने ही वायर को अगर हम बेंड करें रेक्टेंगल बनाने के लिए 16 सेंटीमीटर की लेंथ की, तो क्या उसका एरिया होगा? वो होगा 128 centimetre square. Next question, among the following fraction the largest and the second largest fractions respectively are option number 3. Okay, next question पे चलते हैं। Ashmita reaches school for a meeting 15 minutes before, that is 8:30 a.m. She reached half an hour early than her colleague who is 40 minutes late for meeting. What is the scheduled time of the meeting? तो मीटिंग का जो शेड्यूल टाइम है वो क्या है? तो इसका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर जो है इसका 5 राइट आंसर है कि हम 48 स्मॉल स्क्वायर्स को जो है 5 डिफरेंट टाइप्स में अरेंज कर सकते हैं जिसका एरिया 48 हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In school assembly student of a class are standing in a line. Ruby is nineteen from both and, both and से वो नाइनटीन है, नाइनटीन्थ है। तो बताओ स्कूल में क्लास में कितने बच्चे हैं? तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर 4, दैट इज 37। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका?
A number is larger than half of 100, it is more than 6 tens and less than 8 tens. ठीक है, the sum of its digit is 9, the 10 digit is the double of the ones digit. What is the number? The number is 63. Next question, the rate of the various stationery item are given below. यहाँ पे rate of the, uh, stationery item given है, तो पूछा गया है कि कितना पे करना पड़ा है सुहेल को, तो इसका आंसर आपका 100.50। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A train start from Patna on 30 May 2020 और वो तेईस बज के चालीस मिनट पर पहुंच रहा है वहाँ पे, ठीक है, और reaches Mumbai on 1 June. ठीक है, उसने वहाँ से स्टार्ट किया 30 मई को तेईस बज के चालीस मिनट पे और वो पहुँचा मुंबई 1 जून को पाँच बज के पंद्रह मिनट पे। तो बताइए कि उसका ट्रेवल टाइम कितना है, कितना टाइम उसने लिया टोटल, तो वो है 29 hours 35 minutes. In a 5 digit number the digit at the 100 place is 3/4 of the digit at the 10,000 place and the digit at the tens place is 2/3 of the digit of the 100 place. The digit at the tens place is square of the smallest prime number and the digit at the thousand place is the largest single digit number. If the digit is at the at unit place is largest single digit or number, then the number is, तो बताएंगे कि नंबर क्या है, तो नंबर जो है वो है 87649। ठीक है, नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, इसका आप टेंशन मत लेना। ठीक है, next question, what should be subtracted from this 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 to get this, तो आंसर ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, next question, bucket of 16 liter capacity is filled to brim with water. Water from this bucket is not to be transferred into the smaller utensils. A mug filled to capacity has to be dipped 50 times. तो टोटल कितना टाइम लगेगा मग से पानी, जो टाइम लगा टोटल जो उसने ट्रांसफ़र किया 50 टाइम्स किया, that mean जो मग की कैपेसिटी है वो है 320 मिलीलीटर। 16 को हम 16 लीटर को डिवाइड कर देंगे 50 से, तो हमारा आंसर आ जाएगा। Next, a tax, taxi meter shows charge, taxi का चार्ज यहाँ पे शो कर रहा है। ठीक है, first 2 kilometres sixteen, sorry 50 and for every further 2 kilometres के लिए, अदर किलोमीटर्स के लिए 16 फॉर एवरी किलोमीटर। 50 पहले 2 किलोमीटर के लिए था, उसके आगे वो जितने किलोमीटर जाएगा तो पर किलोमीटर सिक्सटी रुपीज़, सिक्सटीन रुपीज़ उसके लगने हैं। मंजू ने 258 पे किया, तो बताओ कितने किलोमीटर्स गई, that is 15 kilometre.
The following table show marks obtained out of the hundred by Maria and Shahnaz in five subject. तो इस बेस पे आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो स्टेटमेंट है वो सही है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका टू है वो राइट आंसर है। जो एग्रीगेट मार्क्स है मारिया के वो शहनाज के इक्वल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following is a desirable teaching learning practice in the context of mathematics? Mathematics के कंटेक्स्ट में इसमें से कौन सा जो है वो सही तरीका है? राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर फोर, इंट्यूटिव्स प्रोवाइड करेंगे अंडरस्टैंडिंग के लिए कंसेप्ट्स को, तो इसके लिए हम बच्चों को एनकरेज करेंगे। लास्ट क्वेश्चन मैथ्स का, following are the some question posed by the teacher in mathematic classroom. Mathematic classroom में ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो बच्चों के सामने एक टीचर ने पुटअप किया है, तो पूछा है। तो आप बत, क्या क्या जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में, किस तरीके के क्वेश्चंस हैं ये? तो जो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट ऑप्शन है। जो ए एंड सी है क्लोज्ड है, क्लोज एंडेड क्वेश्चन है, और जो ऑप्शन नंबर बी और डी है वो ओपन एंडेड है, ठीक है। चलिए यहाँ से आपका मैथ्स का पोर्शन खत्म होता है। चलिए साइंस की तरफ बढ़ते, ईवीएस की तरफ बढ़ते हैं। Mapping skill in EVS help, mapping skill जो है बच्चों का किसमें हेल्प करता है? तो हेल्प करता है understanding the relative positions, positions को अंडरस्टैंड करने में। Samiyan of class fifth usually does not do his class work, the best measure to address the situation. तो उसको हम एड्रेस करने के लिए क्या कर सकते हैं, हम उससे बात करेंगे, टॉक टू हम फॉर हिज डिफ़िकल्टीज, ठीक है, उसके हिसाब से हम उसको फिर करेक्ट करेंगे। Next question, Muskan organise a debate, debate organise किया है use of diesel vehicle, diesel vehicle को लेके इन्होंने ऑर्गेनाइज किया है, ठीक है, कि हमें डीजल व्हीकल का यूज़ नहीं करना चाहिए। तो इस ऑर्गेनाइजेशन का क्या पर्पस है क्लास में मुस्कान के लिए? तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, कि वो बच्चों को क्या करना चाहती है, सेंसिटाइज करना चाहती है रियल लाइफ की इस प्रॉब्लम से रिलेटेड, ठीक है। Next question, there is a paragraph in class fifth EVS, Al-Biruni के ऊपर पैराग्राफ दिया था, तो इस पैराग्राफ से, इस पैराग्राफ को देने का यहाँ पे क्या रीज़न है, क्यों दिया गया ये पैराग्राफ, किस किस वजह से दिया गया? तो आप यहाँ पे देखेंगे कि इससे जो बच्चा है हिस्ट्री को भी आइडेंटिफाई करेगा, ठीक है, और क्या करेगा ये जो है अप्रिशिएट करेगा अपने अप, करेगा इंडिया की टेक्नोलॉजीज़ को, ठीक है, और it help to appreciate the role of evidence in history, history के जो एविडेंस है उसको भी अप्रिशिएट करने के लिए हेल्प। तो answer is A C D. Okay, next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है the integrated nature of EVS help to. Integrated nature जो ईवीएस का है वो किसमें हेल्प करेगा? तो ये हेल्प करेगा किसमें कि जो बच्चा है वो मतलब चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच फॉलो हो सके और लार्ज चीज़ों को क्या कर सके, रिलेट करके पढ़ा सके। ठीक है, next question, which of the following is not a broad indicator of EVS assessment. EVS assessment का इनमें से कौन सा जो है वो ब्रॉड कंसेप्ट नहीं है कि ईवीएस को असेस करने का? तो option number 2 is the right option, concept mapping. Concept mapping broad नहीं है, सिर्फ कंसेप्ट से रिलेटेड है। Questioning as a strategy in, in teaching learning of EVS is used for. Questioning क्यों यूज की जाती है? ठीक है, तो अराइजिंग क्यूरियोसिटी, जब बच्चों के बीच में क्यूरियोसिटी पैदा हो और वो क्वेश्चंस पूछें, चीज़ों को सीखें। With over 50 students in her class, Vani wants to engage them in an activity which involve maximum number in involve maximum of senses to enhance learning. बच-, क्राउडेड बच्चों की क्लास में जो टीचर है वानी, वो चाहती है कि बच्चों के मैक्सिमम सेंसेस को वो इन्वॉल्व कर पाए अपनी क्लास में। तो कौन सी एक्टिविटी वो करेगी? तो वो क्या करेगी, तो आप देखेंगे कि फिर वो यूज़ करेगी smart class for relevant AV material. तो इससे क्या होगा, बच्चा देखेगा भी, बच्चा सुनेगा भी, ठीक है। ब-, तो इससे बच्चे को क्या होगा, सारे सेंसेस, एक सेकेंड, इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका होगा ऑप्शन नंबर 2, ऑर्गेनाइज करेंगे फील्ड ट्रिप। इससे बच्चा क्या है, रियल लाइफ से कनेक्ट हो पाएगा, चीज़ों को देखेगा, सीखेगा, सेंस करेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number 69, why does Iqra encourage her learner to read newspaper and magazine? वो न्यूज़पेपर एंड मैगजीन पढ़ने के लिए क्यों फोर्स करती है? क्योंकि this help learner to engage with the real world, real world के साथ इंगेज करते हैं। In which of the following state the meaning of Torang of jungle? कौन सी स्टेट में तोरंग का मीन्स जंगल होता है? तो ये है झारखंड। ठीक है, next question, your house is located, ये डायरेक्शन का क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा आपका वो होगा आपका 100, ठीक है, 100 मीटर वेस्ट। एक्सप्लेनेशन आपको बाद में मैं प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है, सेक्शन वाइज। ठीक है, next question, today we can't think of food without chillies. बिना मिर्च के हम फूड के बारे में इमेजिन नहीं कर सकते, तो आपको बताना है कि कौन सी कंट्रीज जो है इसका ट्रेडर है, तो वो है साउथ अमेरिका। ठीक है, नेक्स्ट, ये भी आपका जो है टाइम से रिलेटेड क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसका आंसर थर्टी एट पॉइंट, एक्चुअली में 38.1 है, तो 38.1 जो है वो यहीं से रिलेट हो रहा है, तो यही आपका ऑप्शन होना चाहिए।
Next question, which one of the following statement is not true. इनमें से कौन सा हनी बी और बीहाइव्स को लेके ट्रू नहीं है, हमें ये बताना है। तो आप सभी जानते हैं मेल बीज जो है कोई भी काम नहीं करते, तो ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि यहाँ पे इसको इम्पॉर्टेंट बता रखा है। The constitution of our country was prepared under the leadership of, किसके लीडरशिप में कॉन्स्टिट्यूशन हमारा क्रिएट हुआ था? Doctor Bhim Rao Baba Saheb Ambedkar. Okay, next question, consider the following function. To give support to the plant, plant को सपोर्ट कौन देता है? टू प्रोवाइड ह्यूमस, ह्यूमस कौन प्रोवाइड करता है? टू स्टोर फूड, खाना कौन प्रोवाइड करता है? ठीक है। To absorb water and mineral, water and mineral को कौन एब्जॉर्ब करता है? तो आप यहाँ पे देखेंगे कि इनमें से कौन-कौन से काम जो है वो रूट करता है। तो रूट जो है प्लांट सपोर्ट प्रोवाइड करता है प्लांट को, ठीक है, ये तो सही है। दूसरा जो है मिनरल्स और वाटर को भी एब्जॉर्ब करता है यहाँ पे, ठीक है, ओके। और फिर इसके अकॉर्डिंग जो है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड सही होना चाहिए, ए सी डी, ठीक है, ये वाला। Next question, which of which one of the following is not a union territory. इनमें से कौन सा यूनियन टेरिटरी नहीं है? तो इनमें से जो यूनियन टेरिटरी नहीं है वो है मणिपुर, क्योंकि ये स्टेट है। Which of the following produce crude oil, इनमें से कौन से जो है वो क्रूड ऑयल यानी पेट्रोलियम को क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं? तो Bombay High and the West Bengal, ठीक है। Next question, select from the following group word each members of which able to see distinctly the object 4 time as far as we can. हमसे 4 गुना देखने की क्षमता ईगल, काइट और वल्चर्स में होती है। Pochampally is a town, Pochampally एक टाउन है, ठीक है, जहाँ की क्या बहुत ज़्यादा फेमस है, साड़ियाँ, पोचमपल्ली साड़ीज़ बहुत ज़्यादा फेमस है। तो आपको ये बताना है कि ये पोचमपल्ली कहाँ है, वो पोचमपल्ली तेलंगाना में है, ठीक है। Next question is, select from the following group eatables each member of which is rich in iron. इनमें से कौन सा मेंबर है जो आयरन में रिच है, हमें बताना है। तो ऑप्शन नंबर 4, आंवला, स्पिनच एंड जगरी, तीनों ही गुड सोर्स हैं आयरन के। Next question, which one of the following did experiments with pea plant. इनमें से किसने पी प्लांट पर एक्सपेरिमेंट किया था? To found pea plant has some traits which come in pair such as rough और स्मूथ, टॉल और शॉर्ट, येलो और ग्रीन। ये जो, अ, प्लांट के फीचर्स हैं, ये जो पी के जो फीचर्स हैं वो पेयर्स में आते हैं। किसने ये एक्सपेरिमेंट किया था? तो ये किया था जॉर्जर जॉन मेंडल ने, ठीक है। Next question, in which of the following state most village construct their wooden house 3 to 3.5, 3 से 3.5 मीटर अबव ग्राउंड से कौन बनाते हैं अपने घरों को? तो वो असम, क्योंकि वहाँ पे बाढ़ आने का चांस ज़्यादा होता है, तो इसलिए ठीक है। With respect to the location of Delhi, Delhi के रिस्पेक्ट में मैप में दिल्ली को अगर हम ध्यान रखें तो गांधीनगर एंड पटना का डायरेक्शन क्या है, तो इनका जो डायरेक्शन है वो है आपका what, option number 4, south west south east. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। How will you plan for integrated EVS classroom? EVS की क्लास, इंटीग्रेटेड ईवीएस क्लासरूम को आप कैसे प्लान करेंगे? तो इसका जो राइट ऑप्शन है option number 3, combine two और more subject area into one lesson. ठीक है, तो हम इंटीग्रेट करके पढ़ाएँगे। Which of the following is one of the 6 theme suggested in the EVS? इनमें से कौन सा जो ईवीएस की 6 थीम है उनमें से एक है? तो यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन है वो है 1, things we make and do, ये थीम है हमारी। Next question, what should be avoided in anecdotal record? जो एनेक्डोटल रिकॉर्ड होता है उसमें हमें क्या चीज़ को अवॉइड करना चाहिए? तो आपका जो एनेक्डोटल रिकॉर्ड होता है उसमें क्या होता है आपका, बेसिकली आइडेंटिफाई करते हैं problem situation, making statement of judgement, ये सही, identify the strength and the weakness, ये सही है, identify the child area of interest and relationship, ये भी सही है। सी ओ डी आपके यहाँ पे सही है, तो आपका जो ऑप्शन नंबर 4 है वो जो है आपका राइट ऑप्शन होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Smita want to sensitize her learner about gender disparity. Gender disparities की तरफ जो है उसको अवेयर करना चाहते हैं, तो what should Smita choose to do in her classroom from the situation? तो उसे क्या करना चाहिए इन सिचुएशंस में से? तो उसे क्या करना चाहिए? Invite a student's mother to class who is an auto driver, ताकि उन्हें पता चल सके कि यहाँ पे किसी का भी जेंडर रोल फिक्स नहीं है कि मेल है तो ये वर्क करेगा, फीमेल है तो ये वर्क। ठीक है। Puneet gave his class fifth learner an outline of human body. Human body का आउटलाइन दिया, फिर उससे कहा कि आप इसकी पिक्चर को ड्रॉ करो चैप्टर पढ़ाने से पहले ही। तो वो क्या चाहता था? वो चाहता था elicit learners idea about digestion. वो जानना चाहता था बच्चों का आइडिया क्या है डाइजेशन को लेके, वो क्या जानते हैं डाइजेशन के बारे में। Next question, which of the following is not correct? इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है with respect to the formative assessment? Option number 3, it is, it is to be reported in every quarter of report card. ये कोई ज़रूरी नहीं है। ठीक है, असेसमेंट हमारा आपका साथ साथ हमारे लर्निंग के साथ साथ चलता रहता है, तो ये सही है। तो यहाँ पे आपका जो है ई वी एस भी यहाँ ख़त्म होता है। तो यहाँ तक आपका ई वी एस ख़त्म होता है। तीनों सेक्शन मैंने यहाँ पे करा दिए हैं, हिंदी, इंग्लिश, किसी का लैंग्वेज वन, किसी का लैंग्वेज टू है, तो वो मैं आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करूँगी। यहाँ तक आप अपने सब्जेक्ट मैच कर लीजिएगा। Thank you so much, keep smiling. अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much.